Hello friends, आपका फिर से welcome करता हूं इस चैनल में जिसका नाम है फ्लैश the fastest Labrador. और मुझे लगा कि कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए और उसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और जब आप Puppy लाते हैं तो उसमें सबसे ज़रूरी जो कुछ बातें हैं वो होती है, जैसे उसको आने से पहले उसका बेड, उसका क्रेट, उसके टॉयज घर में होने चाहिए। वैसे ही एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जिसके बारे में लोग कम जानते हैं, उसका नाम है Vaccination. और Vaccination वैसे ही है जैसे हम अपने छोटे बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स देते हैं, वैसे ही डॉग्स में अलग अलग बीमारियों को रोकने के लिए Vaccination होता है। जैसे कि पार्वो वायरस और बहुत सारे जो वायरस हैं, रेबीज, उन सबको Vaccination ठीक कर देता है अगर डॉग को आप Vaccination टाइम टू टाइम करवाते हैं तो। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? जब Puppy छोटा होता है तो उसको इम्यूनिटी, उसकी मदर की इम्यूनिटी मिलती है और वो थ्री मंथ्स तक के लिए होती है। उसी टाइम में अगर हम इसका Vaccination करवा देते हैं तो फ्यूचर के लिए भी इसको कोई डिजीज़ होने की चांसेस कम हो जाते हैं। और फ्लैश का जो Vaccination था वो पहला वाला तो मैंने मिस कर दिया था, लेकिन दूसरा वाला Vaccination का मैंने डॉक्टर से परमिशन लेकर उनसे मैंने कहा कि लोगों को पता नहीं है, पता होना चाहिए इसके बारे में, इसके लिए मैंने वो वीडियो बनाया है और कैसे फ्लैश का Vaccination हुआ वो भी आपको दिखाऊंगा। और मैंने सर से भी बात की कि आप कुछ बताइए लोगों को इसके बारे में, तो उन्होंने भी मुझे बहुत कुछ बताया, वो मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो। फ्लैश
क्या हुआ? हम्म? किस तरह?
इसको पकड़ लेता हूँ।
ला लग गया आजा बेटा,
Good boy, good boy Flash, good boy.
देखो दोनों हो गया ना? Next treat. Now come to the vaccination part. Suppose आज आपने Puppy लिया है, तो after health checkup at least you should wait for four to five days, because breeder के घर पे क्या होता है कि वहाँ का एनवायरनमेंट और आपके घर का एनवायरनमेंट दोनों डिफरेंट होता है। तो एक बार Puppy आपके घर के एनवायरनमेंट में सेटल हो जाए चार से पाँच दिन में, उसका फीडिंग हैबिट, सारा शेड्यूल सबको नॉर्मल हो जाए, then only you can go for vaccination. Suppose you are taking the puppy in the age of forty days, then after five days means forty five days you have to go for first vaccination, that is the D H P P I L. Then again after twenty-one days of interval you can go for first booster, then accordingly you have to follow the guidance as per your veterinarian. Okay, this these are the process. sixty days में इसको कोरोना वैक्सीन लगता है। बहुत लोगों का ये भी कंसर्न होता है कि सर ह्यूमन में कोरोना का वैक्सीन नहीं आया तो डॉग में कहाँ से आ गया और ये इफेक्टिव है या नहीं भी। तो मैं एक चीज़ साफ कहना चाहूँगा कि डॉग्स में और एनिमल्स में जो कोरोना वायरस का वैक्सीन है around twenty to twenty five years पहले से आया हुआ है, बट ह्यूमन में इस तरह का प्रॉब्लम कभी नहीं आया, जिसके कारण अभी तक उसका वैक्सीन नहीं बन पाया है। थर्ड चीज़, रैबीज़ का वैक्सीन पेट में नाइन्टी डेज पे फर्स्ट डोज लगता है और fourth month means one twenty days पे इसका first booster, then annually. Ninety days में इसलिए दिया जाता है रैबीज़ का वैक्सीन क्योंकि थ्री मंथ तक मैटरनल इम्यूनिटी होता है Puppy के अंदर। इसलिए आप सपोज आपके घर में जो भी Puppy है, आप कोई भी ब्रीड ले रहे हो, डजेंट मैटर, सपोज वो आपके ऊपर जंप करता हो, वो स्क्रैच करता हो, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है कि उसको हम डिटॉल से या सेवलॉन से क्लीन कर लें, अदरवाइज रैबीज से कोई भी खतरा नहीं है।
तो गाइस, जैसे कि आपने देखा फ्लैश का Vaccination होते हुए, फ्लैश ज़्यादा ट्रबल नहीं करता है Vaccination टाइम में, और पहले वाले में भी जब ये बच्चा था तब भी जिसने ज़्यादा मुश्किल नहीं दी थी और आराम से करवा लेता है। तो जैसे कि आपने सर से सुना कि उन्होंने बहुत सारी गाइडलाइंस दी हैं नए Puppy के Vaccination के लिए, तो मुझे भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी। मैं उनसे बहुत बात करता हूँ, बहुत सवाल पूछता हूँ और वो पेशेंटली जवाब देते हैं, और इसी के लिए मैं उनके पास आता हूँ क्योंकि मेरे घर से उनका क्लिनिक बहुत दूर है, फिर भी ट्रस्ट की वजह से मैं उनके पास आता हूँ और वो फ्लैश का आराम से Vaccination भी करते हैं और मुझे बहुत सारे गाइडलाइन भी देते हैं। इसका डाइट चार्ट उन्होंने ही बना के दिया है और क्या देना चाहिए क्या नहीं, किस टाइम पे देना चाहिए, और आप भी चाहे तो उनसे अप, अपने Puppy के लिए कंसल्ट। इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स कीजिए कि आपको किस टाइप के वीडियो देखना है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको वैसा ही कंटेंट मिले जैसा आप देखना चाहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले अलग अलग टाइप के वीडियो बनाने में। और फ्रेंड्स, आपको लास्ट में हैप्पी दिवाली सबको, क्योंकि दिवाली आने वाली है, और फ्लैश भी आप सबको हैप्पी दिवाली विश कर रहा है। Flash bye bye, bye bye बोलो सबको, बाय बाय।